पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आज का जो विशय है वो भी हमारे ग्यान को किसी अलग डाइमेंशन में बढ़ाने का विशय है मतलब क्या है देखे पिछली कक्षा में हम लोगों ने चुम्बकत्व के बारे में बात किया था यहां पर हमारे डिसकर्शन का टॉपिक क्या था आवेश गतिमान आवेश और उसके चुम्बक की अप्रभाव ठीक है आज हम प्यूरली चुम्बक की बात करने वाले हैं और यह जो है बड़ा इंटरस्टिंग टॉपिक होने वाला है जैसा कि मैं हर बार आप लोगों से कहता हूँ के पैन कापी निकाल लीजे और लिखने के लिए तयार हो जाए लेकिन आज का जो विशा है वो पैन कापी वाला नहीं है तो आप बड़िया आराम से बैठें और मेरी बातों को सुनें क्योंकि अगर आप जो है वरतमान परीशेपिय में जो चीजें चल रही हैं आज जो चीजें हमको नजर आ रही हैं उसके तिहास के बारे में ना जाने तो उससे होता है नुकसान तो चलिए आईए बात करते है धिरे धिरे सारी चीजेंगे तो बड़ी आराम से बैठें चल मारिए अपने पैरेंस को भी बुला लिजिए और आए देखते हैं कि आज हम क्या डिसकस करने वाले हैं सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं चुमबक के इतिहास के बारे में ठीक है चुछल ये है हमारा प् इटली और ये पूरा यूरोप वाला इलाका है और भारत से अगर आप जो है समुद्री रास्ते से जाने की कोशिश करेंगे तो आपको ये अरब घाड़ी से निकलते हुए यहां पहुंच रा पड़ेगा और इस देश का नाम है ग्रीस मतलब गाडियों में लगाने वाला निकले और ये सारे जो विद्वान जहां से निकले वही की एक कहानी जो मैं आपको समझाने वाला हूँ सुनाने वाला हूँ तो ध्यान से सुनिए ये जो ग्रीस है इस ग्रीस में ये एक जगा है और ये जगा का नाम है मैगनेशिया ठीक है अब यहां जो है क्या स्पेशल हुआ यहां एक बार की बात है कि एक चरवाहा था अब यह चरवाहे लोग क्या करते हैं भाई डंडा लेकर चलते हैं निदो इनकी बेढ़े तो भाग जाएंगे लेकिन वो डंडा जो है उसके नीचे सबसे नीचे वाले हिस्से में लोहा लगा रहता है ताकि जो है वो धीरे छोटा ना हो जाए इसके खतम ना हो जाए तो यह डंडा लेकर जो है यह चरवाहा घूमा करता था और इस चरवाहे के साथ में एक दिन ऐसी एक खास बात होई कि इसका डंडा वो उसके हाँ से चूटने के बाद में जाकर कहां चिपक गया पत्थर से चिपक गया और जब इसने डंडे को खीचने का प्रयास किया तो इसे एक अजीब ढंग के बल की अनव होती हुई इसे ऐसा लगा जैसे इसे इसके पैर कोई पकड़ रहा है इसके जूते में भी कीले लगी हुई थी और उन कीलों को कोई खीच रहा है तो बाद में जो है इसने देखा कि बाकी जो चुम्बक की पदार्थ हैं मतलब बाकी जो लोहे जैसी चीजें हैं यह चीजें भी जाकर उस पत्थर में चिपकने लगी हैं और यहां से ही हमको पता चला कि चुम्बक नाम की चीज होती है अब यह चुम्बक नाम की चीज इसको जो है यहां इन लोग क्या कहते थे इ अब ये ग्रीस की एक जगा से हमको पता चला कि चुम्बक नाम की कोई चीज होती है उन्होंने बड़े आश्यरे से देखा लेकिन आपको क्या लगता है कि ये चुम्बक क्या सिर्फ बच्चों के खिलने की चीज़े हैं मतलब हमारे जीवन में इसका कोई उपयोग होना चाह पहले जो है जो नाविक होते थे वो अनपर नहीं होते थे उनको खगोल शास्त्र पढ़ाया जाता था वो तारों की गढ़ना करने में सक्षम थे वो देखते थे कि किस जगा में कौन सा तारा किस मौसम में नजर आएगा और उस हिसाप से समुद्री रास्तों पर चला जात लेकिन हमें आज पता है कि पृत्वी के अंदर भी एक चुम्ब की गुण होता है और उस चुम्ब की गुण का उप्योग हम बाहर से एक चुम्ब के द्वारा कर लेते हैं यह कहलाता है कंपास, मैगनेटिक कंपास और यहां जैसे आप देख सकते हैं यह अलग-अलग दिस मुचनव के दंपर चल रहे हैं लेकिन पहले बड़ी यात्र रहें वयाज जिह श्क आउन लगी अब ये कमपर आया कहां से तो सबसे पहले सूंग सामराज जो की चीन का एक सामराजर सुंह डाइनिश्टी कहते हैं उस समय कि किताबों में यह उलेख मिलता है कि उन में एक ऐसी मचली थी जो पानी से भरे कटोरे में डाल देने पर हमेशा दक्षड की ओर अपना मूँ कर लेती थी इसी तरीके से यह जो चम्मच जैसी आकरती आपको नजर आ रही है नीचे एक प्लेट रखी हुई है और इस चम्मच जैसी आकरती को घुमा कर छोड़ दिया जाता था और तब देखा जाता था कि यह एक निश्चित दिशा में ही जाकर रुखती है और उससे जो है सबसे पहले चीनियों ने कंपस की रचना की यहां पर देखिए चीनी भासा में बहुन सारी चीज़ें लिखी हुई है उन्हों ने बनाया यह कंपस और उसके बाद क है कि आपका चुम्बकी कंपस है यह प्रिथव के चुम्बकी चहतर का उप्योग करता यह हमेसा उत्तर की और दिशा दिखाता है तो हमारा प्रशन यह है कि क्या सिर्फ rapign h sendiri holistic ही रुप यह हमारे लिए इतना ही उप्योगी है यह ना हो तो मोटर ना चले, इसी तरीके से यहां आप क्या देख रहे हैं, यहां आपको नजर आ रहा है कि किस तरीके से कचरे से लोहे और लोहे से बनी हुई चीजों को उठाया जा रहा है, इसका मतलब यह है कि जब आप recycling के बारे में सोचते हैं, तो आप कचरे में से चु हम मैगनेटिक रेजोनेंस का उपयोग करते हैं, मतलब चुम्बक का उपयोग करते हैं, यहां यह जो हमारे जीवन में उपयोग होने वाली, सबसे ज़्यादा आम चीज हो गई है, वो है speaker, speaker में भी आप यहां देखेंगे, तो यह देखे, आपको चुम्बक नजर आ रहे ह तो इस प्रकार अब यहां देखें hard disk आप data store कर रहे हैं आप कहते हैं कि आप modern data technology को जानने वाले लोगों में से हैं तो आप जान ले कि data store करने के लिए hard disk में भी चुम्बक का उपयोग होता है और यह सारे जो PC भी बने हुए है यहां पर भी किसी ने किसी प्रकार से हम चुम् इस तरीके से लगा दें तो फिर आप सामने वाला बल्ब जला सकते हैं जब तक लोगों को बैटरी इतनी आसानी से नहीं मिलती थी तब तक इस प्रकार से जो है गाड़ियां जो है रोशनी के लिए यह उपयोग करती थी उसी तकनीक का जो है ब्रिहत रूप में जब हम उपयोग करते हैं तो इसका मतलब यह है कि चुम्बक का दखल हमारे जीवन में बहुत ही ज़्यादा गहराई से है और अब जो है मैं आप से एक प्रशन पूछूंगा कि देख रहे हैं आप इतनी माइकल जैक्शन जो है किस प्रकार से जुपे हुए है मेरा प्रशन है कि क हुए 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 है